तो हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लाश 10 का जो बायोलाजी का चैप्टर है अनुवान सिक्ता एवं जयो विकास के बारे में तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इस वीडियो मे मैं पूरा चैप्टर क्लियर करूँगा और इतनी बारीकी से बायोलाजी को समझाऊँगा कि पूरी बायोलाजी आपके दिमाग के अंदर घुश जाएगी तो आपको करना क्या है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को पूरा देखना है और एक बात कि कॉपी पेन लेके बैठना है तो चली भी नदेर के वे इस्टार्ट करते हैं बैयोलाजी में अनुवानसिक्ता एवं जैयो विकास तो देखें बच्चो सबसे पहले हम समझेंगे अनुवानसिक्ता क्या होता है अनुवानसिक्ता एवं अनुवानसिक्ती के बारे में समझेंगे चैप्टर है आपका बच्चो अनुवानसिक्ता एवं जयो विकास ठीक है अनुवानसिक्ता एवं जयो विकास देखिए अनुवानसी की सब्द जो आता है जैसे हम लोग कभी बाहर जाते हैं अपने मम्मी पापा के साथ तो वहाँ पे लोग हमको देखकर क्या बोलते हैं लोग हमको देखकर बोलते हैं अरे बेटा तु तो अपने मम्मी की तरह दिखता है अरे बेटा तेरी नाग तो तेरे पापा की तरह है बोलते हैं न ऐसा अरे यार तुम तो अपनी लंबाई में अपने पापा की तरह गए हो बेटा अब ये ऐसे क्यों बोल देते हैं लोग बताईए ऐसा क्यों बोल देते हैं कि आपको किसी ने बोला है कि आपकी सकल किस से मिलती है बताईए कि आपको किसी ने बोला है बोला है नहीं बोला तो देखें क्या होता है कि अनुवानसिकी जो होता है अनुवानसिकी को हम बोलते है कि अनुवानसिकी के अंतरगत अनुवानसिक्ता एवं विभिन्नताओं का अध्यन किया जाता है ठीक है जो अनुवानसिकी होता है बेटा उसके अंतरगत अनुवानसिकी के अंतरगत अनुवानसिक्ता वर्ड आ रहा है अब अनुवानसिक्ता को हम लोग डिटेल में अनुवानसिकी के अंतरगत अनुवानसिक्ता एवं विभिनताओं का अध्यन किया जाता है किसका बेटा विभिनताओं का ठीक है विभिनताओं का अध्यन किया जाता है क्या कहलाता है बच्चों अनुवानसिकी कहलाता है तो अनुवानसिकी क्या होता है कि अनुवानसिक्ता अनुवान सिक्ता कि यह होता है कि जो एक पीडे से दूसरी पीडे में लक्षड जाते उसको वोते विभिड़ता हो क्या होती 발라s cancel जो हम अपने मम्मी या पापासे थोड़ा सा अलग बाई प्रोडदक्ट होता है हैज या मम्मी पापा कुस आई से बने हैं तो हम लोग थोड़ा सा बिलकुल अलग होते हैं होते हैं कि नहीं सेम टू सेम हुबा हूँ तो मिल नहीं जाते हैं कि मिल जाते हैं बिलकुल हुबा हूँ नहीं मिल जाते हैं ठीक है बिलकुल हुबा हूँ मिलते ही नहीं है बिलकुल थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा हम मिलते हैं मांकि हम अलग होते हैं ठीक है अलग नया प्रोडक्ट हम लोग होते हैं जो बच्चे लोग होते हैं वो नया प्रोडक्ट होते हैं ठीक है तो अनुवांसिकी क्या होता है कि अनुवांसिकी के अंतरकत अनुवांसिक्त विभी नताओं का अध्यान किया जाता है उसको हम अनुवांसिक कहते हैं अनुवांसी की को बेटा इंगलिस में बोलते हैं जेनिटिक्स क्या बोलते हैं जेनिटिक्स ठीक है अभी जेनिटिक्स का प्रियोग जो जेनिटिक्स वर्ड था इस जेनिटिक्स का प्रियोग सर्व प्रथम किसने किया तो जेनिटिक्स का प्रियोग सर्व प्रथम डवलू बेटशनने किसने बैटा डवलू बेटशनने जेनिटीक्स मतलब की अनुफंशी की सब्द का सबसे पहले प्रियोग किसने किया तो डवलू बैटशननने और कभ किया यह किये थे 1905 PP में ठीक है बताए अनुफंशी के समझ में आया कि नहीं वेटा समझ में आया ना अनुवान सीजी के समझ में आया अब हम लोग चलते हैं देखते हैं अनुवान सिक्टा के बारे में किसके बारे में जीवों का वह गुण जीवों का वह गुण जिसके अंतरगत वह गुण जिसके अंतरगत लच्छण जो होते हैं जो हमारे लच्छण होते हैं लच्छण एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाते हैं अनुवान सिक्टा कहलाता है क्या कहलाता है वेटा अनुवान सिक्टा कहलाता है ठीक है मतलब कि अनुवान सिक्टा का अर्थ हुआ कि जो एक पीड़ी के जो लच्छण होते हैं वो दूसरी पीड़ी में जाते हैं जैसे मनुष्य का बच्चा मनुष्य होता है कुत्ते का बच्चा कुत्ता होता है ऐना बलकुत हूबा हूँ पतला हूबा हूँ तो नहीं मिलता लेकिल थोड़ा थाड़ी वो मिलता रहता है ठीक है उसे को हम लोग बोलते है अनुवान सिक्ता समझ मैं आयाए कि नहीं अनुवान सिक्ता के बारे में बताव villain अब ये जो लच्छन की बात होती है क्या होते हैं लच्छन लच्छन एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में जाते हैं बताईए लच्छन जो होते हैं एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में जाते हैं अखिरकार ये लच्छन भरे कहां पे होते हैं अब हमको पता है कि mobile में अगर हमको picture transfer करनी हो इस phone से उस phone में तो हम किसका use करते हैं, share it का, अगर share it नहीं है तो chip में डालके copy कर लेंगे फिर उसमें जाके देख लेंगे movie, बताइए अगर laptop पे movie है तो क्या करेंगे, chip में डालके copy करेंगे, फिर mobile में डालके देख लेंगे, मत सहारा हुई, जो chip होती है, memory card होती है, वो एक ले जाने वाली इकाई होती है, है ना movie को, अब इधर ले जाने वाली movie को, इधर ले जाने वाली लच्छड की इकाई कौन सी है, तो वो होती है बेटा, DNA, क्या होती है बेटा, DNA, इसका full form होता है, D, oxy, ribonucleic acid, ठीक है बेटा, जो DNA होता है, जो सूचनाई होती है, उनको ले जाता है, अब आगर आपसे कभी भी पूछा जाए, कि सूचनाओं को कौन ले जाता है, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, आपका जवाब सिर्फ एक ही होना चाहिए, और वो होना चाहिए, DNA, अब आपको पता होना चाहि अब पूशा जाए DNA के अंदर किसमे बढरे होते हैं अब हमको पता है जोestionा सय ना उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं मेटा जीन है अब बात आती है जीन की खोज सरु प्रथम किस ने किया था जीन की खोज सरु प्रथम बेटा जौहंसन नामख वैज्यानिक ने जीन की खोज की थी इसको आप आपकी जान्कारी के लिए बता रहा हूँ ठीक है अब देखते हैं कि यह लग्छण पायता है अब देखेंग कि DNA ने कहां पाया जाता है बताइए अब हम देखेंगे कि DNA जो होता है डियोक्सी राइबो न्यूकलीकसी यह किदर पाया जाता है तो बिटाज़ helps नहीं होता है वह पाय साथ है कोसी का के कोशी का में पाया जाता है going swift कोशिका में पाया जाता है हमारा केंद्रक क्या पाया जाता है केंद्रक और केंद्रक के अंदर पाया जाता है गुर्षूत्र क्या पाया जाता है गुर्षूत्र अब वह गुर्षूत्र कुछ ऐसा बना होता है आप लोगों ने देखा होगा ठीक है यह गुर्षूत्र होता ह पोसिका के अंदर केंद्रक पाया जाता है केंद्रक केंदर गुर्सूत्र अब यहीं गुर्सूत्र के अंदर क्या पाया जाता है बेटा डियने और डियने के अंदर जीन पाया जाता है डियने कैसा होता है आपका यह देखिए ऐसा आपका कुछ डियने बना होता है ठीक है त निचे तक दिख रहा है ना बेटा बताइए नीचे कमेंट करिए अनुवान सिकता के जनक किसको माना जाता है पेटा अनुवान सिकता के जनक ग्रेगर जौन मिंडल को माना जाता है किसको बेटा ग्रेगर जॉन मेंडल को ग्रेगर जॉन मेंडल जो है उनको अनुवानसिक्ता का जनक माना जाता है और इन्होंने अठारा सो दो इसवी में इन्होंने आये थे और ये चर्च में पादरी थे और ये ग्रेगर जॉन मेंडल कहां के रहने वाले थे तो ये ये चर्च में पादरी का काम किया करते थे अब पादरी का मतलब क्या होता है पादरी का मतलब होता है कि फूलों में पौधों में पानी डालना है ना उनकी सेवा करना उनकी देखरे करना ये काम था इनका तो ग्रेगर जॉन मिंडल देखते हैं कि चर्च में एक तरफ मटर का पौधा लगा हुआ है मटर का पौधा कुछ में से कुछ पौधे देख रहे हैं छोटे कुछ बड़े कुछ और बड़े कुछ और बड़े हैं ना कुछ की फली बड़ी होती छोटी होती है कुछ के फूल हरे होते पीले होते काले होते लाल होते इस तरह देखें मतलब देखे भगवान है जो भी है इस दुश्टी में उसने भगवान को इंडीकेट कर दिया करते थे थे थेना तो इन्होंने भगवान को ठुकर आया और बोला अपना एक मॉडल दिया जिसको हम लोग अज। लेकिन उस समय लोग भगवान को मानते थे इसलिए इनको इनको चुप करवा के बैठा दिया गया कि तुम चुप रहो तुम गलत बोल रहे हो ऐसा कुछ नहीं होता है तो क्या हुआ ग्रेगर जॉन मेंडल क्या होते हैं कि अपना जो नियम था उसको एक जो मतब कि वहां का पत्रिका थी नियूजपेपर था उसमें छपवा दिये थे तो नियूजपेपर पड़ा था जब धीरे धीरे बाद में जब डबलू बेटसान आएं 1905 में पे तमिन का धीरे धीरे अन अनुवान सिकता के बारे में अब ग्रेगर जॉन मुंडल के बारे में मैं भी जान चुक है इस वीडियो में हम लोग ग्रेगर जॉन मुंडल के तीनों नियम फुल डिटेल से पढ़ेंगे थीग तो आगे बढ़ने से पहले अब हम लोग देख लेते हैं इसका जयूविका बेटा तो जब देखो सोचो मिंडल को मरने के बाद नोबेल पूरसकार मिला उस समय लोग क्या होते थे लोग जो थे वो भगवान को मानते थे बोलते थे अच्छा यह सब भोजन है यह है सब भगवान नहीं दिया है लेकिन मिंडल गया थे उल्टी-खोपडी के ओ बोले नह साम को कूलर के पास लेट गया बहुत जुखाम होगए मेरे को एक को जुखाम का इलाज है क्या तुम लोगों के पास अगर है तो नीचे लुक्त करिये अब मतलब क्या होता है को जयो विकास कहते हैं बिल्कु सिंपल डिफिनीशन बताइए इतनी सिंपल कहीं मिलेगी और इतना अच्छे से कोई समझाएगा यूटूब पे बताओ अगर समझाए तो बता देना भया मैं भी जाके वहाँ पर समझ लूँगा ठीक है तो जयो विकास क्या होता है कि जीवो होने वाले अन्वानसिक परिवर्तन को ही जयो विकास कहते हैं अब इसका दूसरा डिफिनीशन है कि जीवों के एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में किसी कहोगा बेटा तो एक पीड़ी से दूसरा पीड़ी जाएगा ही एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में दूसरे के से समझ चुके हैं ठीक है होने वाला अन्वानसिक परिवर्तन जयो विकास कहलाता है ठीक है जयो विकास कहलाता है अब बेटा बाप फिर यहां पर समझे कि जो जयो विकास है जो जीवों में जो विकास होता है वो किसके दोरा होता है देखें सबसे पहले हम समझेंगे कि एक नर होता है एक मादा होता है ठीक है नर में कितने क्रोमोसोम होते हैं कितने गुण सूत्र होते हैं गुण सूत्र के अंदर DNA पाया जाता है और DNA के अंदर जीन नर में होते हैं 46 गुण सूत्र और मादा में होते हैं भी 46 गुण सूत्र जब नर से सुक्राणू बनता है क्या बनता है बेटा सुक्राणू तो यहाँ पे कित्ते बनते हैं 23 गुण सूत्र बनते हैं और जब जीनाडू बनता है मादा से तो यहां पे भी अर्ध सूत्रीविभाजन होता जिसके करन गुड़ सूत्रों की संख्या आधी हो जाती है यहां पे मतलब की अर्ध शूत्री विभाजन होता है ठीक है बैटा अर्द शूत्री विभाजन यहाँ पर गुर्षूत्रों की संख्या आधी हुई और जब यह आपस में मिलते हैं देखिए जब तेज गुर्षूत्र नर के मिलेंगे इन चचा के मिलेंगे और तेज गुर्षूत्र इन चची के मिले तो क्या ओगा इन दोनों का प्रोडक्ट जब एक बनेगा तो थोड़ा सउ सिंग टो गह cosmos कहुए दर भ्लीजब शूत्र है और यह चछा से और चछी से बिलकुल अलग दिख रहा है ठीकर बस थोड़ा सा मेल खा रहा है ठीक है अब यहीं होता है जीवों में परिवर्तन अब देखिए यहां पे नर है यह मादा है इनके में परिवर्तन हो गया की नहीं बताइए इन चाचा के चाची के जब यह नया बच्चा पैदा हुआ तो नया परिवर्तन कुछ हुआ की नहीं आप लोग पहल ले लिए तो इसको पने कॉपी पे ले लिए होगा अब एसको मिटाता हूं और मैं पढ़ाता हूं मानो के गुड़ सूत्र के बारे में ठीक है हो जाती है और कोई काम करने वाला नहीं मेरे पास की कोई हो सात में समान में रहते हैं इनको बोलते हैं 23 जोड़े ठीक है 23 जोड़े गुर्षूत्र होते हैं मतलब कि 46 गुर्षूत्र होते हैं इसमें से 22 जोड़े गुर्षूत्र 22 जोड़े गुर्षूत्र को हम लोग बोलते हैं बेटा अलिंग गुर्षूत्र क्या बोलते हैं बेटा चोड़ी गुड़ सूत्र को हम लोग बोलते हैं लिंग गुड़ सूत्र क्या बोलते हैं बेटा लिंग गुड़ सूत्र मतलब कि इसको हम लोग बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम ठीक है जो कि हमारी सिक्स का निर्मार करता है कि महिला होगी या पुरूस होगा और अलिंग करता है अलिंग फूर को हम इंगलिस में बोलते हैं बैटा ओटो सोग ठीक है में देखिए बाइस जोड़े नीर्माब्पर ये गुण सुतर नहीं नहीं करते हैं और जो एक जोड़ा बूस तो होता वही लिंग का निर्मार करता है तो आखिरकार बाईस जोड़े का करते हैं बाईस जोड़े पूरे सरीर का निर्मार करते हैं लिंग को छोड़ करके लड़का या लड़की को छोड़ करके पूरे सरीर का निर्मार दिमाग को बनाना दिल को बनाना हड़ी को बनाना पैर को बनाना हाथ को बनाना आख को बनाना ये सब चीज कौन करता है अलिंग गुरसूतर जिसको हम बोलते हैं आटो सोम और लिंग का निरधारन कौन करता है लिंग गुरसूतर जिसको हम बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम जो की एक जोड़ी पाया जाता है यह बहुत important question है अब आपको बता दे कि pregnancy के वक्त तीन महीने में जब pregnancy होती है उसके तीन महीने में बच्चे का लिंग निर्धारण हो जाता है क्या हो जाता है बच्चे का बच्चे का लिंग निर्धारण हो जाता है ठीक है अब जो तीसरा महीना होता है पहले से तीसरे महीने के बीच में बच्चे का ही जो लिंग होता है वो निर्धारण हो जाता है अब आपको पता है कि जो मेल होता है जो नर होता है उसका क्रोमोसोम होता है X, Y और जो मादा होते है उसका क्रोमोसोम होता है X, X अब मैं आपके जानकारी के लिए बता दूँ को जब पूरुस होगा जब लड़का होगा या पूरुस होगा या महिला होगी पूरुस का गुर्सूत्र होता है Y और महिला का गुर्सूत्र होता है X ठीक है अगर Y गुर्सूत्र X के साथ मिल जाएगा तो क्या बनाएगा XY मतलब कि पूरुस बनाएगा और अगर पूरुस का गुर्सूत्र X महिला के गुर्षूत्र X से मिलेगा तो क्या बनाएगा लड़की मतलब कि यह difference है पूरुस का Y होगा महिला का X होगा अब आप लोग यहाँ पर देखे कि जो नर है नर में X और Y दोनों गुर्षूत्र पाए जाते है इन में से 23 जोड़े गुर्षूत्र अलिंग होते हैं और एक जोड़े गुर्षूत्र लिंग गुर्षूत्र होते हैं यह आपको पता चल गया तो देखिए देखिए बेटा यहाँ पे जो X गुर्षूत्र है उसको यक्स गुर्षूत्र अगर इस मादा की X गुर्षूत्र से मिलेगा खेस्ते मिलेगा एक से मिलेगा तो क्या मनाएगा यक्स एक सब्सकिये है तो जब इधर उम होंगे उन गुरुसूत्र उधर भेजेगा तो कौन से बच्चे का निर्माड होगा एकस एकस मतलब की महिला का निर्माड होगा पुरुस मतलब की मेल अगर एकस गुरुसूत्र भेजेगा तो किसका निर्माड होगा महिला का अगर पुरुस का इस्पर्म जो है इसको हम क्या बोलते हैं सपर्म जिसको हम लोग बोलते हैं सुक्राड। अगर यह वाई क्रॉमोसом भीजेगा इधर और इधर के yक्स क्रॉमोसommes से मिलेगा तो वीक्ता यह क्या निर्माद करेगा यह बनाएगा अधर का वाई इधर का याख इधर का वाई मतलब कि 120 किया क्रोमोसом होता है कि लड़का और लड़की पैदा होने में पुरुस जिम्मेदार होता है महिला को सिर्फ इसपम दिया जाता है अब जैसे मैं तुमको अच्छी रोटी दूँगा अच्छा खाना दूँगा तो तुम्हारे पास अच्छा दिमाक आएगा अगंदा खाना दूँगा तो गंदा दिमागा आएगा ना ऐसे होता है अब इधार जब पूरुस एक सु गुड़ सूतर देगा तो क्या बनेगी लड़की बनेगी अगर पूरुस वाई गुड़ सूतर देगा तो लड़का बनेगा मतलब की लड़का या लड़की होने पर महिला का कोई भी दोस नहीं होता है यह किसका दोस होता है लोड़ड़ उसमें जब फटलाई जेसा होता है तो नहां पे क्या होते हैं बहुत धेर सारे जो गुरसूतर होते हैं निकलते हैं बहुत धेर सारी इस्पर्म जो होते हैं वो निकलते हैं अब उन में से जो तगड़ा इस्पर्म रहेगा अगर लड़की का इस्पर्म तगड़ा है तो ज्यादा तेज दोड़ेगा अगर लड़की का इस्पर्म ज्यादा मतलब इस्पर्म में रेश होती है और ज यक्स वाला इस्पम तगड़ा है तो यक्स वाला जाके फर्टलाइस करेगा तो यहां तक का आप इस्क्रीन सॉट ले लिजिए और इस डाइग्राम को आप लोग बना लिजिएगा ठीक है अब हम लोग बात करेंगे जो खिंणर होते हैं जो छक्का होते हैं उसका जन्म कैसे होता है तो देखिए यहीं पर आप लोग स्मझ लिजेगा जब एक्स क्रोमोसंव के साथ मिलता क्रोमोसों तो पूरूय कोछ परश बना लेता है लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसी हालत होती है जब गुरसूत्र खराब हो होती है देखिए कि कभी कभी गुड़ सूत्रों में खराबी के कारण कभी कभी गुड़ सूत्रों में खराबी के कारण अगर अच्छे होते तो कौन से क्रोमोसम बनाते हैं एकस एकस बनाएंगे या तो एकस वाई बनाएंगे एकस एकस का मतलब होता है लड़की और एकस वाई का मतलब होता है लड़का अब अगर किसी भी कारण खराबी के कारण यह गुड़ सूत्र एकस एकस ना बनाके त्रीपाल एकस बना लेती हैं त्रीपाल एकस का जाता है एक क्रोमोसोम और आके जुड़ जाता है तो यहीं हो गई खराबी अब यह लड़का एक्स और वाई क्रोमोसोम आपस में मिल रहे थे तब इसी की वज़ा से किन्नर या छक्का का जन्म होता है किसका जन्म होता है किन्नर या छक्का का अभी तक हम लोगों ने देखा कि जो किन्नर होते हैं या छक्के होते हैं उनमें तो हम लोग बोलते हैं कि ये मतलब कि भगवान का स्राप है पिछले जन्म का पाप है कि वहाइब तोन पक्ता जिया कि गूर्व सूत्रों की खराबी के कारण ही इनका जणम होता है ठीक और ये भी मनुश्चे इनको भी रिस्पेक्ट चाहिए इनको भी जीने का हक है प्रत्वी पर सिर्फ आप लोगों का सिर्फ हम मत देखिए ठीक है कि इनका इक इनका यह होता है यह होते हैं ऐसे बिलकुल भी नहीं क्योंकि आप जज करने वाले नहीं होते हैं किसी आदमी को किसी भी बैक्तिक हो जज नहीं कर सकती हैं ठीक है तो बीटा कभी भी जीवन में judgmental मत बनना याद क्योंकि जब तुम कभी भी ल किसी को भी तो आप लोग यहां तक पढ़ चुके है तो इसका क्या रोगों क्या यह इस्क्रिंशाट ले लिए जाता है तीक्ए में ठीक है प्रिगनेंसी के तीसरे महीने तक लिंग निरधारन हो जाता है गुड़ सूत्रों में खराबी होता है तेज बुखार के कारण जैसे कि जब माता की पेट में बच्चा है प्रिगनेंसी हुई है अभी हाल ही में ही अब उनको तेज बुखारा गया तेज बुखारा रहेगा इसके बाद chemical यूगत अगर भोजन करती है अब पेट में बच्चा है का करीं जाके समोसा चाय पकोड़ा ये सब चीजे बाहर का खा रही है chemical यूगत भोजन कर रही है इससे भी chromosome के disable होने के chances रहते हैं chromosome के खराब होने के chances रहते हैं इसके बाद आपका क्या होगा इसके बाद होगा बेटा दवाओं दवाओं के प्रियोग से जो हम लोग जब pregnancy हो जाती है तो दवाओं का जो प्रियोग होता है वो डॉक्टर मना कर देता है कि बीना पूछे तुम दवाएं नहीं खा सकती हो एक नॉर्मल सी पैरसिटा माल भी तुम बीना पूछे डॉक्टर से नहीं खा सकती हो ठीक है अगर वो ऐसा करती है तो क्या होता है जो लड़का होता है वो खराब हो जाता है ठीक है या तो लड़का होगा लड़की होगा तो किंडर हो जाएगा या तो उसका आ आज आप लोगों ने इतना पढ़ चुके हैं अब हम लोग इसके आगे देखेंगे मिंडल के नियम के बारे में अभी तक आप लोगों ने ग्रेगर जौन मिंडल के बारे में थोड़ा सा समझा है लेकिन अब हम ग्रेगर जौन मिंडल के नियम के बारे में बताएंगे तो च record है कि मैं पढ़ाता नहीं हूं मैं सिर्फ समझाता हूं और समझा समझा के उस बंदे को मैं याद करा देता हूं ठीक है अब मैं जो यहां पर आपको पढ़ाऊं को नहीं जीवन भर आपको याद रहेगा और कभी भी ऐसा भूले करें क्योंकि आप लोग किसके इस्टुडें था यार क्योंकि पता है बहुत जादा फीवर हो गया था उसके कारण से देखो सालों सरवर मतलब करवा लिया हूं फीवर के बहुत जादा फीवर था और अभी भी फीवर है लेकिन फिर भी पढ़ाना तो पढ़े गई दिखें वहां फिर इसके पहले आपने क्या पढ़ा यह आपको पता है कि मिंडल ने किस पौधे पर अपना प्रियोग किया था तो मिंडल ने मतर के पौधे पर अपना प्रियोग किया था और मतर के पौधे का जो वैज्यानिक नाम होता है वो होता है इन्होंने मतलब कि मतर के पौधे पर ही मिंडल ने इन्होंने प्रियोग क उनमें से हम लोग पहला पढ़ेंगे पहला है उनका प्रभाविता का नियम कौन सा है प्रभाविता का नियम ठीक है पहला है प्रभाविता का नियम और दूसरा है प्रथक करण का नियम और तीसरा है स्वतंत्र अप्विवहन का नियम ठीक है तो प्रभाविता का नियम ये ब विपरीद लच्छन वाले पौधे को थोड़ा आवाज में दिक्कत होगी लेकिन आप लोग क्लीरी समझ लेजएगा पौधे को आपस में आपस में क्रौस कराया जाता है जब विपरीत लच्छण वाले पौधे को आपस में क्रास कराया जाता है तो यफवन पीड़ी में तो यफवन पीड़ी में केवल प्रभावी लच्छण ही देखने को मिलते हैं लिखने में थोड़ा सा दिक्कत आ रही तो आप लोग इसको लिख लीज़ेगा ठीक है अब विपरीत लच्छण वाले पौधे क्यों कौन कौन से होंगे देखिए विपरीत लच्छण वाले पौधे मतलब की जैसे हो गया Capital T Capital टी और इसका इस पौधे का प्रियों किस पर विपरी लच्छण वाले मतलब small t, small t पर जब इंपा संकरन कराया गया तो Capital T का मतलब होता है बिटा T लंबा पौधा और small t का मतलब होता है बाउना पौधा ठीक है बिटा तो लंबा और बाउना पौधे के बीच में जब आपस में cross कराया जाएगा cross ऐसे कराते हैं T इधर करेंगे T इधर करेंगे, दोनों को अलग-अलग बाट लेंगे, इधर भी इसी तरे करेंगे, फिर ये वाले T से इसका प्रियोग करेंगे, capital T small t आया, फिर ये वाले T से इसका करेंगे, फिर क्या या बेटा capital T small t आया, फिर इसको इसको करेंगे, क्या या बेटा capital T small t आया, फिर इसको यह प्रभावी लच्छड है मतलब कि अप्रभावी दोनों लच्छड होने के बावजूद जो अप्रभावी लच्छड है इसमाल टी वाला बौना पौधा वो रह होने के बावजूद भी वो छिपा हुआ है ठीक है तो हमको यपवन पीड़ी में किसमें बैटा यपवन पी प्राभावी लच्छडवाले पौधे थीज़िए Screw can't we бал norm ग्रावाले पॉर्भावंच्छडवर पॉर्धे को यहकुछ और फिर निज़िए प्रद्धा इसे रहेंदव फर्रॉलोगießen आयेगा जिसको हम लोग जानते हैं प्रछक करण के नियम से वो नियम भी वेटा ऐसे ही काम करता है ठीक है तो चलिए अब हम लोग देखते हैं प्रथक करण का नियम चलिए बेटा अब हम लोग देखेंगे कि second number है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रथक करण का नियम कौनसा नियम प्रथक करण का नियम तो पहला नियम आप लोगोंने देख लिया उन में से यपोन पीड़ी प्राप्त हुई है उसी में से प्रथक करण कराया जाएगा ठीक है इ यही लिखेंगे और सुद्धिता के नियम से आता है तो भी यहीं लिखेंगे तो हम यहां पर यह लिखेंगे कि यफवन पीढ़ी से प्राप्त संतती को कि संतती का मतलब जो यहां प्राप्त संतती को स्वपरागण कराने पर क्या परागण क्या होता है मतलब कि उनको आपस में ही क्रॉस कराने पर यफवन पीढ़ी थी वो जो पहला नियम था वो यफवन पीढ़ी ते और यह यफवन पीढ़ी है तो यफवन पीड़ी में तीन अनुपाते एक के अनुपात में लच्छण देखने को मिले ठीक है लच्छण प्रदर्शित हुए ठीक है अब क्या बोला वेटा कि यफवन पीड़ी से प्राप्त संतत्ति को शौपरागर यफवन पीड़ी में हमें पता है कैप्टल टी स्माल टी प्राप्त हुआ था ठीक है हमको मतलब यही वो प्राप्त हुआ था अब इसको हम लोग क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे संकर लंबा पौधा क्या बोलेंगे वेटा संकर लंबा पौधा इसको भी हम यही बोलेंगे वेटा संकर लंबा पौधा ठीक इसको हम लोग क्या बोलेंगे शंकर लंबा पौधा जब इसको आपस में हम लोग स्वा परागण कराते हैं क्या करते हैं तो देखिएगा capital T small T फिर इसको मैंसे करेंगे capital T small T जो हम लोग blood group निकालते हैं न जब blood capital T capital T आएगा है ना फिर capital T इससे कराएंगे क्या आएगा capital T small T फिर ये capital T small T फिर ये क्या आएगा capital T small T मतलब कि यहां पर लच्छण देखिए capital T capital T Capitalty. है ना? मतलब कि जो प्रभावी लचछड है, जो प्रभावी लचछड की मतलब संकर लंबा पौधा, जो लंबा पौधा का जो लचछड है, वो हम को तीन भागों में देखने को मिला तीन अनुपाते एक की अनुपात में लचछड देखने को मिला कब बेटा फीनो टाइप में अब फीनो टाइप जीनो टाइप क्या होता है देखिए जीन का मतलब होता है जब उसमें अंदर से हम लोग झाक के देखें अब इसमें से हम लोग लंबा लंबा देख रहें कि कैप्टल टी कैप्टल टी कैप्टल टी मतलब कि तीन यह एक टी स् तो जीनो टाइप होगा एक है आपका सुध्ध लंबा पौधा एक अनुपाते दो संकर लंबे पौधे यह आएगा इसका बेटा जीनो टाइप ठीक है तो फीनो टाइप होगा तीन अनुपाते एक और जीनो टाइप होगा इसका एक अनुपाते दो अनुपाते एक तो यहीं प्रथक करण का नियम क्या होता इसमें यह फ्टू पीडी से प्राप्त संतती को जब आपस में 100 परागण कराने पर लजशक्ति नंपात एक के अनपात में देखने को मिलते हैं ठीक है अब हम लोग तीसरा नियम पढ़ेंगे जिस नियम का नाम है स्वतंत्र अब व्यूहन का ठीक है श्वतंत्र अब्युहन कानियम हम लोग देखें कि इसको की तीसरा नियम है है श्वतांत्र अब व्यूहन का को दो नियम आपने पढ़ लिया है ठीक है तो नीचे कमेंट कर के बताव वो दोनों नियम समझ में आंए है कि नहीं बताइए जल्दी बताइए स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम जे बोलता है कि जब दो जोड़ी विप्रीत लच्छण वाले पाउधे के बीच जब दो जोड़ी समझेगा बीच शंकरण कराया जाता है तो उसे स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम कहते हैं ठीक है कि समझाया ना स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम कहते हैं मतलब कि जब दो जोड़ी विप्रीत लच्छण वाले पाउधे के क्वेच अब दो जोड़ी हम लोग कैसे समझेंगे इसको आप लोग समझिएगा ठीक है जैसे हमने लिया गोल पीले बीच गोल पीले बीच हमने गोल के लिए शंकेत किया capital R और पीले के लिए संकेत किया इसमाल वाई हमने लिया गोल और पीले बीज वाले पौधे लिया इसके बाद हमने लिया जुरीदार क्या लिया बेटा जुरीदार हरे बीज ठीक है हमने पहले लिया गोल पीले बीज फिर जुरीदार हरे बीज जुरीदार हरे बीज के मतलब हमने लिया इसमाल और इसमाल व अधों के बीच में जब संक्रण करा जाएगा तो हम उसको बोलेंगे क्या बोलेंगे कि वह हो है वह है जिस्वतनत्र अभ्युभन का नहीं अब यहां पे हम लोग संक्रण कराएंगे जैसे देखिएगा इस RR को हम लोग अलग करेंगे क्या आएगा बेटा कैप्टल R फिर ये इस YY को हम लोग अलग करेंगे ये है कैप्टल Y और ये आएगा कैप्टल Y अब हम इन जब आपस में संकरण कराएंगे इसका तो ये देखिए ये इससे संकरण करेंगे तो क्या आएगा capital R, capital Y, ठीक है इधर capital ही है सब, फिर इससे कराएगा तो क्या आएगा capital R, capital Y, फिर इससे, मतलब इसमें सब ही आएंगे capital R, capital Y, ठीक है, देखिएगा, फिर इधर capital R, capital Y, अब जब इधर जैसे हमने ऐसा, इधर कराएगा, वैसे इधर कराएगे, तो इधर भी वैसे ही आएंगे इधर हमने कराए यह हुआ हमारा small r small r अब इधर हमने करा दिये यह हुआ small y और यह हुआ हमारा small y ठीक है अब देखिए यह small r हुआ small y हुआ ठीक है अच्छे समझेगा इसी तरह आपको कराना है यह नियम थोड़ा सा बड़ा है ठीक है और ये नियम भूल भी जाता है अक्सर में देखा हूँ लड़कों को ये नियम मैं भी जभ पढ़ता था तो मैं एक दू बार पढ़ेते हम इसके बाद हमें भूल गया था फिर जब हम दुबारा से पढ़े तिबारा से पढ़े तब ये चीछे याद होएं अब क्या बोला कि यह जो यफळी रहय है इदर परागड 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 जब इनको लोग 100 परागड करेंगे देखें यह सब चीजे मेल खा रही है तो Capital R Capital Y और इधर भी मेल खा रही है तो समाल और समाल Y हम लोग इतना इधर लिख देंगे ठीक है अब इसका नाम क्या होगा वेटा इसका नाम होगा संकर गोल पीले बीज क्या होगा वेटा इसको हम लोग बोलेंगे संकर गोल पीले बीज ठीक है शंकर शंकर गोल पीले बीज ठीक है अब हमको मिला कैप्टल आर कैप्टल आर कैप्टल वाई इसमाल आर इसमाल वाई ठीक है अब हम कैप्टल आर कैप्टल वाई इसमाल आर इसमाल वाई को हम लोग स्वा परागण कराएंगे आपस में ठीक है अब हम लोग स्वा परागण कराएंगे तो देखिएगा capital R capital Y small r small y जब हम इसको आपस में 100 परागण कराएंगे वैटा तो RR हम लोग अलग करेंगे capital R का परागण इससे कराएंगे तो हमको मिलेगे capital R small y ठीक है फिर हम capital R का परागण small y से कराएंगे तो क्या मिलेगे capital R small y इसी तरह हम इसमाल वाई का परागर्ण कैप्टल वाई से कराएंगे क्या मिलेगा इसमाल वाई और कैप्टल वाई फिर इसमाल आर का परागर्ण कैप्टल वाई से कराएंगे तो यह देखे हमें इतना मिला कैप्टल आर कैप्टल वाई है ना इतना हमको मिलेगा इतना बेटा हमको इधर भी मिलेगा जब capital R से करा राइगा फिर क्या मिलेगा इस्माल आर कैप्टल वाई इतना हमगे दर मिलेगा इतना हमको इधरahu पर मिला इतना हम को इधरस करा फिर इतना हम लोग इसा आपसमे संकरन कराएंगे। ठीक है इसको हमने बोला संकर गोल पीले बीजपत्र वाले पौधे ठीक है इसको हमने बोला संकर गोल पीले बीजपत्र वाले पौधे तो इसका आप लोग समझ चुके हैं तो इसका आप लोग क्या करिए इसका स्क्रीन सॉट ले लिजिए अब हम लोग इसी का जो यह है न इ हैंगी किसका कैपिटल आर कैपिटल वाइज का संकरण कराने के लिए हम ऐसे तो उसका करा नहीं सकते कि आरेक के माध्यम से कराएंगे तो फिर कैसे कराएंगे इसको हम लोग कराएंगे पुन्नेट के चकर बोड से किस में से कराएंगे बिटा हम लोग कराएंगे इसका चकर बोड से तो आप लोग क्या करिए इसका स्क्रीन सॉट ले लिजिए ठीक है बिटा तो आई होप आप लोग ने स्क्रीन सॉट ले लिया होगा मैं इसको मिटा देता हूं अब हम लोग दे अब चकर बोर्ड का मतलब क्या होता है कि 1,2,3,4 चकर बोर्ड क्या होता है इसकों लोग इसे खीचेंगे फिर ऐसे खीचेंगे चकर बोर्ड मतलब 4 खंड़ने होने चाहिए एक दो तीन चार ठीक है फिर एक दो तीन चार ठीक है यह हुआ हमारा चकर बोर्ड ठीक बिटा यह हुआ चकर बोर्ड अब हम लोग क्या करेंगे कि इनका हमने बोला थाब को शंकरण कराना है तो हम लोग लेके चैप्टल आर इसमाल घैंगे एधर भी हम लिखेंगे समज गया है हम लोग इसको農िक देंगे इसको में मिटा देता हूं अब हम लोग इसका सब लिखेंगे इसको अपस में मिलाओ क्या बनेगा यह मनेगा कै्प्टल ार पीर कैप्टल y코 muitas या समझे इसका why समझना इसको अच्छे ही ठीक है capital R capital capital y capital y small y पिर capital R इस्माल वाई capital R इस्माल वाई capital R फिर capital R capital R small R capital R capital Y capital R y फिर capital R नहीं वेटा डोनों होंग इसमे क्या होगा बेटा इसमाल आर इसमाल आर कैप्टल वाई कैप्टल वाई फिर इसमाल आर कैप्टल वाई इसमाल वाई फिर समझना इधर क्या होगा कैप्टल आर इसका इसके साथ कराएंगे कैप्टल आर इसमाल आर कैप्टल वाई समाल वाई कैप्टल आर इसमाल आर फिर देखिए ये इसका पूरा कॉंबिनेशन बनेगा ठीक है जब हम देखेंगे कि इसका इतना जब हम लोग इसका इसके साथ कराएंगे इसका इसके साथ कराएंगे इसका इसके साथ पूरा हम लोगों ने लिख दिया अब हम लोग इसको सजानेंगे अब हमको पता है जो कैपट आर कैप्टल आर कैप्टल वाई कैप्टल वाई इसमाल आर इसमाल वाई इसमाल वाई कैप्टल आर को हमने बोला गोल इसमाल वाई को हमने बोला पीला कैप्टल वाई को फिर इसमाल आर को बोला हमने जुर्री दार ठीक है फिर इसमाल वाई को हमने बोला हरा ठीक है तो आप को क्या करना है इसका čी स्क्रून सौट लेना है और खुद लिखना है कैपटल और कैपटल वाई हैं डोठ'T ुलिह दयता हूं आप लो यहां पीला नीकिये सब्सक्राइब जrikते हैं तो यहां पर क्या लिखेंगे किया ओए गोल ठीक है अब ही capital R capital Y is small y capital Y क्या है प्रभावी लच्छड है प्रभावी लच्छड को हम लोग लिखेंगे इधर ही पीला ठीक है तो देखो इतना हो गया अब इसको आपको पूरा भरना है ठीक है पूरा अपने कॉपी में भरना है मैं इसका आप लोगों को बता देता हू जीनो टाइप और फीनो टाइप ठीक है जीनो टाइप और फीनो टाइप जीनो टाइप का मतलब जीन को देख करके इसके सभी जीन को देख करके इसका जीनो टाइप बनेगा देखिए exact इसका जीनो टाइप आपको गिनना पड़ेगा जब आप सबको लिख देंगे तब आ अनपाते 2 अनपाते स्च फी ओंपार्रा ऑल नीचे वाला रह billion आपको क्या करना है आपके लिए वर्क है कि आपको इन सभी को आपको भरना है ठीक है आप लोग क्या खरी इसका स्क्रिंसाट ले लीजिए और इसमें बचा आपका ब्लड हाले सवाल ठीक है ब्लड के चीत्रारे एक है तो आप लोग इतना पढ़ लिजिए फिर हम लोग उसको कभी कवर कर लेंगे एक छोटा